नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है, जो सात समुद्र पार से है, विदेशों से आई हुई है। यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, वो है आपकी हथेली की बनावट। निश्चित तौर पे आपकी हथेली की जो बनावट है ये पूरी तरह से आयताकार है। आने वाले समय में यकीन मानिएगा जो सेल्स और मार्केटिंग के गुण हैं ये आपके अंदर ज़्यादा हावी होंगे। एक पॉजिटिव जो सोच है वो आपके अंदर हावी रहेगी और इसका लाभ भी जीवन में आपको बहुत अच्छा मिलेगा। एक एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व आपका बना रहेगा। अगर हम करियर का मामला देखते हैं तो निश्चित तौर पे जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क से ज़्यादा काम चलता हो, ऐसा करियर आपके लिए सुटेबल रहेगा, तरक्की और उन्नति देने वाला रहेगा और कामयाबी इसमें बड़ी मिलेगी। लेकिन जिसमें फिजिकल वर्क ज़्यादा चलता हो, मानी पसीना बहाना पड़ता हो, शारीरिक काम ज़्यादा करना पड़ता हो, ऐसा कार्य, ऐसा करियर आपके लिए सुटेबल नहीं रहेगा, उन्नति और तरक्की देने वाला नहीं रहेगा और इसमें कामयाबी भी बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाएगी। ये आपकी हथेली में यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम करें तो बृहस्पति से संबंधित जो भी करियर है, जुपिटर के माउंट से संबंधित जो भी करियर है, ऐसा करियर आपको जल्दी तरक्की देगा, जल्दी कामयाबी देगा। क्योंकि आपका अगर हम देखें ये बृहस्पति का पर्वत फूला हुआ है, तो निश्चित रूप से शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन चीज़ों में अगर आप करियर तलाश करने की कोशिश करेंगे तो आपको ज़्यादा सफलता मिलेगी, ज़्यादा फायदा होगा। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दो कमियां वर्तमान समय में, अगर हम तीन कमियां बोलें, तीन माइनस पॉइंट आपकी हथेली में बहुत डेंजर है।
इनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये ठीक नहीं होंगे तो जीवन कहीं ना कहीं उतार चढ़ावों से भरपूर रहेगा, संघर्षों से युक्त रहेगा और जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपको लो स्थिति में आपके अंदर रहेगा। ठीक है ना? सबसे पहला आप देखेंगे आपकी हथेली में जो मस्तिष्क की रेखा है वो इस प्रकार से चली आ रही है। मस्तिष्क की रेखा आपकी हथेली में बहुत शानदार स्थिति में नहीं है। अगर इसको भी हम मस्तिष्क रेखा माने, इसको जीवन की रेखा माने, तो भी जो है मस्तिष्क की रेखा बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी। निश्चित रूप से अगर मस्तिष्क रेखा ऐसी हो तो ऐसे लोगों के अंदर एक समस्या होती है कि पहले ये काम शुरू तो करते हैं लेकिन बीच में ही उसे छोड़ देते हैं। प्रारंभ से लेकर के अंत तक ऐसे लोगों के अंदर एकाग्रचित होकर कर्म करने की ताकत नहीं होती है, या हम कहें कि प्रारंभ से लेकर अंत तक ऐसे लोग एकाग्रचित होकर कर्म करने वाले नहीं होते हैं और ये चीज़ आपके लिए कहीं ना कहीं घातक है। इस चीज़ को ठीक कैसे करेंगे देखिएगा, इसके लिए एक बेहतरीन प्रकार का प्राणायाम है, व्यायाम है, जिसे हम दिव्य योग ध्यान क्रिया कहते हैं। ये आपको जरूरी करना है। दूसरी समस्या अगर आप अपनी हथेली में देखें तो आपकी हथेली में धीरे-धीरे इस स्थान पे, जो ये मुख्य स्थान होता है, इस स्थान पे बहुत बड़ा जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये जाल हथेली में ठीक नहीं माना जाता है। इस जाल का सबसे पहला प्रभाव आपकी मन और आपके मस्तिष्क पे पड़ रहा है। ठीक है ना? क्या पड़ रहा है? कहीं ना कहीं कंफ्यूजन की स्थिति में ये आपको डाल रहा है। आपके मन के अंदर उलझन भरी हुई है, दुविधा है और क्या है, कंफ्यूजन है। और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है, डिसीजन लेने की ताकत है, वो बहुत क्षीण हो गई है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पाती हैं और कई बार ले भी लेती हैं तो वो डिसीजन गलत होता है और जीवन काल में उसका भुगतान करना पड़ता है। दूसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, इसमें ये चीज़ विकार देती हुई दिखाई दे रही है।
तीसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ रहा है। आर्थिक रूप से जिस प्रकार से आपको सबल होना चाहिए था, जिस प्रकार से आपको परिपूर्ण होना चाहिए था, ये आपको दरिद्रता की और खर्चीला स्वभाव की स्थिति की ओर ले जा रही है। और चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ रहा है, चाहे वो सामाजिक रिश्ते हों, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते हों, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो कुटुंब का रिश्ता हो, किसी भी रिश्ते में आपको जो वास्तविक सुख की प्राप्ति होनी चाहिए थी, वो सुख की प्राप्ति उस रूप में नहीं हो पा रही है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी डेवलपमेंट और आपकी प्रोग्रेस पे पड़ रहा है। कैसे प्रभाव पड़ रहा है डेवलपमेंट पे? आपकी सफलता के स्तर को ये घटा रहा है। जैसे आप पढ़ना चाहती हैं, मन लगा के पढ़ने की कोशिश करती हैं, लेकिन उस टाइम क्या भाव आ जाता है, पहले पहले तो ठीक हो जाता सारा कुछ, लेकिन फिर अपने ऊपर से विश्वास निकल जाता है कि यार मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, और मन के अंदर कन्फ्यूजन, उलझन आ जाती है। तो वो लक्ष्य जो आप हासिल करना चाहते हैं, जिसकी तरफ आप आगे बढ़ रही हैं, वो लक्ष्य जो है पीछे की ओर आ जाता है, वो ग्राफ नीचे की ओर धंसने बैठ जाता है। चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे पैसों का मामला हो, चाहे फ्यूचर का मामला हो, सारा कुछ अभी उतार चढ़ावों से युक्त दिखाई दे रहा है। आपके पास ढाई साल हैं, ढाई सालों में आपको ये सब ठीक करना है, उसके बाद आपका जीवन बेहतरीन हो जाएगा। कैसे करना है देखिएगा। एक तो रोजाना आपको शाम और सुबह दिव्य योग ध्यान क्रिया करना, जो एक प्रकार की मेडिटेशन है। सुबह खाना खाने से पहले जब आप फ्रेश हो जाएंगे, नहा लेंगी, ठीक है ना, उसके बाद सुंदर तरीके से आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है खाली पेट। शाम के समय बिस्तर पर लेटने से पहले आधा एक घंटा पहले आपको फिर ये दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। अगर लेटते समय करेंगे तो नींद आने में दिक्कतें होंगी, तो लेटने से पहले, सोने से पहले एक या डेढ़ घंटा पहले आपको ये दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है, ये मेडिटेशन करना है। दूसरा क्या करेंगे आप, एक वनस्पति स्नान आता है, मैं आपको प्रक्रिया दे दूंगा, उसकी विधि दे दूंगा, उसमें क्या द्रव्य डालना है, किस प्रकार से चीज़ों को करना है। तो आपको वनस्पति स्नान करना है रोज, कितने दिन तक करना है ये मैं लिख के दे दूंगा। तो दो चीज़ें आपको जरूर करनी है इन समस्याओं से निकलने के लिए। एक तो दिव्य योग ध्यान क्रिया करेंगे और एक करेंगे आप क्या है, जो है वनस्पति स्नान। ये दो चीज़ें अगर आप करती हैं तो निश्चित तौर पे आपको जीवन में बहुत अच्छा फायदा होगा, बहुत शानदार तरीके से, जादुई तरीके से जीवन में परिवर्तन होगा। ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से बता रही है। तीसरी जो कमी दिखाई दे रही है हथेली में, वो शुक्र से संबंधित दिखाई दे रही है। अगर आप ध्यान से देखें तो शुक्र से संबंधित कमी यहाँ पे दिख रही है। पहला पोरवा तो इसका लंबा और नुकीला है, ये बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा मतलब कार्य के प्रति जिद्द बनी रहेगी और ये चीज आपको सफलता दिलाएगी, ये स्थिति को दिखा रही है। इच्छा शक्तियाँ आपकी बहुत ज़्यादा रहेंगी और जब जीवन में इच्छा शक्तियाँ होती हैं, उसकी कमी नहीं होती है, तो व्यक्ति निश्चित तौर पे उनकी पूर्ति के लिए कर्म करता है। ये अच्छी चीज़ है। दूसरी बात है, एक सीधा आंख का आकार का बन रहा है, ये बड़ा सौभाग्यशाली चिन्ह है। इसका मतलब है आप अपनी जीवन में क्रूर नहीं होंगी। धीरे धीरे आपके अंदर से अगर ये नेगेटिव ऊर्जा के कारण कोई क्रूरता है तो वो निकल जाएगी। आप भावुक किस्म की व्यक्तित्व की धनी होंगी, एक दयालु स्त्री होंगी, ठीक है ना, ये दिखाई दे रहा है। लेकिन आप देखेंगे ये दूसरा पोरवा आपका यहाँ से लेके यहाँ तक इस पोरवे के मुकाबले बहुत बड़ा है, दुगुना से भी बड़ा है। थोड़ा बड़ा हो तो चलता है, लेकिन बहुत बड़ा है। आपको क्या करना है, आपको जो है कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। इसका मतलब होता है कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं, इसकी बड़ी संभावना है। निर्णयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है। आपको अपने जीवन काल में बड़े सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। और देखिएगा, जो बहुत अच्छी कंडीशन आपकी हथेली में दिखाई दे रही है वो छत्तीसवें वर्ष से दिखाई दे रही है। थर्टी सिक्स ईयर में आपका भाग्योदय यहाँ पे स्पष्ट रूप में दिख रहा है। फिर बयालीसवां वर्ष और फिर छप्पनवां वर्ष आपके लिए बहुत शानदार चीज़ें लेके आएगा। हाँ, थोड़ा ये जो शुरुआती दौर चल रहा है ये थोड़ा पीड़ादायी रहने वाला है। घर परिवार का भी सुख थोड़ा आपको कम मिल रहा है या कम मिलने की संभावना को ये दिखा रहा है, ठीक है ना। लेकिन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो बेहतरीन स्थिति को आप प्राप्त होंगे। यहाँ पे अगर हम देखते हैं ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। धार्मिक भावनाएं आने वाले समय में आपके अंदर बड़ी मात्रा में रहेंगी, ईश्वर के प्रति विश्वास रहेगा और अपने आराध्य के प्रति धीरे-धीरे समर्पण बढ़ेगा। आप पूरी तरह से समर्पित हो जाएंगे और इसका फायदा भी आपको होगा।
मिडिल फिंगर भी पूरी तरह से झुक रखी है और आपकी सूर्य की उंगली की तरफ थोड़ा नेगेटिव प्रभाव दे रहा है जीवन में। बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। यहाँ पे ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस तरफ। निश्चित ही सूर्य के नैसर्गिक गुणों में वृद्धि हो रही है। आपके अंदर धीरे धीरे यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सूर्य की उंगली से हल्की बड़ी दिख रही है या हम कहें तो बराबर दिख रही है आपकी दोनों उंगलियां और मिडिल फिंगर से छोटी है। धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान मानव जीवन के लिए बहुत जरूरी है, ऐसा भाव रहेगा और जीवन का ज़्यादातर लक्ष्य भी आपका यही रहेगा। ये आपकी दोनों उंगलियां यहाँ पे स्पष्ट रूप से बता रही है। सबसे छोटी उंगली की बात करें, ये भी पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ, तो धन कमाने की ललक आपके अंदर बहुत अच्छी रहेगी। जीवन में आगे आने वाले समय में इसका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है, केवल जो है इतना गैप है। देखिएगा कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत ज़्यादा गैप दिखाई दे रहा है, इसको सुधारने की आवश्यकता है। मनी मैनेजमेंट भी ठीक नहीं है, कागज़ों का रख रखाव, अकाउंटेबिलिटी और फाइलिंग वगैरह जैसी चीज़ों में बहुत कमी दिखाई दे रही है। एक तो यहाँ तक हो सके तो नाखून बढ़ाएं तो आपके लिए बेहतरीन होगा। दूसरा, रोज़ अगर आपको परफ्यूम से कोई एलर्जी नहीं है तो रोज़ स्नान करने के बाद चंदन की खुशबू वाला एक परफ्यूम अपने शरीर में ज़रूर लगाएं और एक हरा रुमाल अपनी जेब में या अपने ऑफिस के बैग में ज़रूर रखें या स्कूल के बैग में ज़रूर रखें, उससे हाथ मुंह नाक कान कुछ न पहुंचे। और जितना ज़्यादा हो सके हरे हरे फल, हरी सब्जियां, हरी दालें, इनका ज़्यादा से ज़्यादा खाने में प्रयोग करें। ये चीज़ें अगर आप करती हैं, साथ में मेडिटेशन करती हैं, तो निश्चित ही जहां वाणी में सुधार होगा, आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छा होगा, आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल में वृद्धि होगी। इन चीज़ों को यदि आप करते हैं तो निश्चित ही आपको जीवन में बहुत ही सुंदर लाभ की प्राप्ति होगी। ये यहाँ पे स्पष्ट रूप से दिखा रहा है।
आपकी हृदय रेखा अगर हम देखते हैं तो ये धीरे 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 निकलकर इस प्रकार से जो है इस बीच में पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। किसके अंदर? मिडिल फिंगर और आपकी इंडेक्स फिंगर के बीच में ये देख रही है। इसमें देवगुरु बृहस्पति का और शनि दोनों का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। धीरे धीरे ये आपकी महत्वाकांक्षाओं को बढ़ा रहा है। निश्चित तौर पे ये स्पष्ट तरीके से इंगित कर रहा है, आप अपने जीवन काल में बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी जातिका रहेंगी। आपकी सोच धीरे धीरे बहुत आगे बढ़ने की हो जाएगी। आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और केवल इच्छा नहीं रहेगी, केवल सोच नहीं रहेगी। इसके लिए आपको कितनी भी मेहनत करनी पड़े, आप जीवन में मेहनत करेंगी। इसके लिए कोई जुगाड़ भी लगाना को मिल जाए, आप लगाएँगी। एन केन प्रकारेण जो भी हो सकता है आपसे आप करेंगे और अपने जीवन में निश्चित ही आप सफलता की प्राप्ति करेंगे। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिख रहा है। थोड़ा अगर हम देखें, बृहस्पति ज़्यादा उभरा हुआ दिखाई दे रहा है, ईगो प्रॉब्लम ज़्यादा रहने की संभावना दिखाई दे रही है। अच्छा भोजन प्रिय ये आपको बना रहा है और हर समय कुछ ना कुछ खाते रहने की प्रवृत्ति हावी हो सकती है, इस पे थोड़ा कंट्रोल रखना है। ये शनि की तरफ देख रहे हैं तो ऐसे में शादी होने में थोड़ी सी अड़चने आती हैं। दाम्पत्य रिश्ते जो है थोड़ा कठिनाई से बनते हैं, तो थोड़ा सा जो है भगवान विष्णु की अगर आराधना करें, बृहस्पति की आराधना करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे देखेंगे जीवन रेखा इस प्रकार से आती हुई यहाँ पे और चंद्रमा की ओर जा रही है, इसमें एक सपोर्ट लाइन है तो ये बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन जीवन में जन्म स्थान से दूर जो है तरक्की दिखाई दे रही है। थर्टी फाइव ईयर तक, पैंतीसवें वर्ष तक कहीं ना कहीं जीवन में अस्थिरता की स्थिति बनी रह सकती है। इसके लिए जो है रोज प्राणायाम करें, व्यायाम करें और ईश्वर की आराधना जरूर करें तो चीज़ें बेहतरीन अवस्था में रहेंगी। मणिबंध अभी कुछ खास चीज़ नहीं बता रहा है, केवल बता रहा है कि अभी कुछ समय तक, करीबन एक से डेढ़ साल तक उलझन ज़्यादा रह सकती है और थोड़ा संघर्ष भी ज़्यादा रह सकता है। तो इसलिए जो है अपनी दिनचर्या को, अपना रूटीन को बेहतरीन करें, ये चीज़ नहीं होगी।
यहाँ पे शुक्र की स्थिति को अगर हम देखते हैं तो शुक्र का पर्वत उठा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है और सुंदर स्थिति में दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छा है। इसका पुष्ट होने का मतलब है कहीं ना कहीं आपका वीनस, आपका शुक्र आपके लिए लाभदायी स्थिति लेके आ रहा है। बहुत जल्द ही ये आपकी जो पर्सनैलिटी है, आपका जो व्यक्तित्व है, उसमें बहुत ज़्यादा निखार कर लेगा और आपके अंदर एक गुण जरूर दे रहा है कि अपनी पर्सनैलिटी पर आप विशेष ध्यान देंगे, अपने को सज संवर रखेंगे, अपने को मेंटेन रखेंगे और नई चीज़ों के प्रति हमेशा रुझान रहेगा। चाहे नया फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हों, नई प्रकार की मार्केट की चीज़ें हों, इसकी तरफ रुझान रहेगा और एक लग्जरी जीवन, एक अल्ट्रा लग्जरी जीवन की तरफ आप आकर्षित ज़्यादा रहेंगी और उसको प्राप्त करने के लिए निश्चित रूप से जो है आप मेहनत करेंगे। ये अच्छा संकेत दे रहा है और ये सुंदर रूप में उभरा है, तेजोमय अवस्था में है, आपको भी तेजस्वी बना रहा है। धीरे धीरे आपका चेहरा भी बहुत ही सुंदर होगा और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, आपके अंदर विद्यमान रहेगा। हर स्थिति को, हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी, हैंडल करने की क्षमता भी शुक्र आपको देता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे दिख रही है, लेकिन ये थोड़ा सा ज़्यादा उभार लेके आ रहा है। थोड़ा सा जो है अपने पेट का, आंतों से संबंधित, गुप्त चीज़ों से संबंधित जो चीज़ें हैं, प्राणायाम वगैरह खूब करें, पानी का सेवन खूब करें और किसी एक को गुरु माने, उसके दिशा निर्देशों पे चलने की कोशिश करें। अगर आप अपने पिता को अपना गुरु मानते हैं, सुबह स्नान वगैरह करने के बाद अपने माता पिता के अगर पैर छूते हैं, उसके बाद ही अन्य कार्य शुरू करते हैं जीवन के दिनचर्या के, तो आपके लिए बहुत बेहतरीन परिणाम ये देगा। इसके बाद ये और भी स्ट्रोंग हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, आपके अंदर ग्लैमर देगा, आपको चकाचौंध स्थिति में रखेगा, खूब और नाम और यश देगा आपको और चकाचौंध रखेगा और कहीं ना कहीं जो है ग्लैमर की दुनिया में आपको ले जाएगा, आपका बड़ा नाम करेगा। तो थोड़ा सा ये चीज़ ज़रूर करें, क्योंकि शुक्र क्या है, भगवान शिव के शिष्य हैं, शुक्र दैत्य गुरु हैं और ये सभी प्रकार के सुखों से व्यक्ति को युक्त रखते हैं, सभी प्रकार के सुख देते हैं। जो लग्जरी है ना, उसका मालिक ही शुक्र है।
अभी थोड़ा उठा हुआ है तो थोड़ा सा मानसिक चिंता बनी रहेगी, उलझन बनी रहेगी और लगेगा बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ, परिश्रम कर रही हूँ तो भी कार्यों में सफल नहीं हो पा रही हूँ, ठीक है ना। और जो वास्तविक सुख है उसमें भी ये हल्की कमी रख रहा है, तो इसको दूर आपको करना है। निम्न मंगल देखें, निम्न मंगल आपका जो है थोड़ा सा दूषित है यहाँ पे, और इसके दूषित होने के कारण जो है जो आपका वास्तविक कॉन्फिडेंस लेवल है वो लो स्थिति में है। कई बार ये कन्फ्यूजन दे रहा है, उलझन की स्थिति पैदा कर रहा है और निर्णय लेने की ताकत में कमी करता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं एक सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको जरूर करिएगा, उसमें मैं मंगल का उपाय दे दूंगा। लेकिन ऊपरी मंगल ठीक है, थोड़ा अपने गुस्से पे, अपने चिड़चिड़ेपन पे आप काबू रखें। इसके लिए मेडिटेशन जरूर करें, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव आपका बना रहेगा। इसकी बात हमने पहले ही कर ली है। शनि की स्थिति देखते हैं तो अगर शनि में आप देखेंगे एक रेखा धीरे धीरे इस प्रकार से बढ़ रही है। इसका फायदा आने वाले तीन वर्षों के बाद से आपको धीरे धीरे मिलना शुरू हो जाएगा। कहीं ना कहीं आपका उठना बैठना बड़े लोगों के साथ हो जाएगा। समाज में जो प्र, बहुत प्रतिष्ठित लोग हैं उनके साथ कहीं ना कहीं आपका जुड़ाव हो जाएगा और उसका अच्छा लाभ आपको अपने जीवन में प्राप्त होगा। सूर्य थोड़ा लो स्थिति में है, इसमें रेखा तो बहुत अच्छी है, इसमें त्रिकोण भी बन रहे हैं, लेकिन ये लो स्थिति में है। दिव्य सूर्य क्रिया करें तो निश्चित रूप से आपको इसका बड़ा लाभ मिलेगा। आपका बुध धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है तो वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, तन की सुंदरता भी बहुत सुंदर रहेगी और कहीं ना कहीं जो है ये आपको लग्जरियस जीवन भी देगा। चंद्रमा की स्थिति अभी अनबैलेंस है, जिसके कारण कभी-कभी मन गड़बड़ रहेगा, मानसिक परेशानी रहेगी, कभी-कभी भावुकता ज़्यादा आ जाएगी या इमोशनली परेशान रह सकते हैं। कार्यों में मन नहीं लगेगा, मन बेचैन हो सकता है, मन भटक सकता है, इधर उधर जा सकता है। लेकिन अगर पढ़ाई करने बैठे तो पढ़ाई में मन नहीं, कार्य करने बैठे तो कार्य से मन का ऊब जाना, इस प्रकार की चीज़ों को ये दिखा रहा है। और हो सकता है माँ से मतभेदता उभर कर आ सकती है, माँ माँ से परस्पर तालमेल में कमी रह सकती है और कभी-कभी नींद आने में डिस्टरबेंस साबित हो सकता है। मनी रात को ज़्यादा जागना, दिन में ज़्यादा सोना, इस प्रकार की चीज़ें रह सकती हैं। इसके लिए आपको पानी जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पानी पीना चाहिए।
अगर घड़े का पानी हो तो वो सबसे अच्छी चीज़ होगी, क्योंकि घड़े जो है मिट्टी से बना होता है और उसमें पांच तत्व मौजूद मौजूद होते हैं जिससे हमारा शरीर बना है। तो अगर आप घड़े का पानी पीते हैं तो आपके पांचों तत्व जो है एक बैलेंस अवस्था में आने शुरू हो जाते हैं। तो कोशिश करें हर घंटा जो है अगर एक दो गिलास अगर आप पानी पी सकें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा रहेगा, कम से कम, नहीं तो जितना ज़्यादा हो सके आप जल पिएं, पानी खूब पिएं अपने जीवन में। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो खाना खाने के बाद आप जो है गुड़ का सेवन करें। बाकी जो उपाय हैं मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपके जो है व्हाट्सअप नंबर पे दे रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।